C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है नवी कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्थे पुस्तक गुलजारे उर्दू भाग एक पेश है नवी जमात के लिए उर्दू की मौविन दर्शी किताब गुलजारे उर्दू अब प्रस्तुत है गुलजारे उर्दू भाग एक का तीसरा पार्ट नवाब मिर्जा खां दाख दहलवी सफा आठ तारुफ शायर नवाब मिर्जा खां दाख दहलवी नवाब मिर्जा खां दाख दहलवी पैदाईश 1831, इंतिकाल 1905 मिर्जा खां नाम दाख तखलुस था नवाब शमसुदेन एहमद खान रईस लोहारू के बेटे थे दहली में पैदा हुए लाल किले में परवरिश पाई जौक के शागिर्द थे सन 1857 के बाद रामपुर चले गए 1888 में हैदराबाद पहुँचे मीर महबूब अली खां आसिफ जाह उनके शागिर्द हुए उन्होंने अपने उस्ताद दाख दहल्वी को नाजिम यार जंग, दबेर दौला, फसीहुल मुल्क का खिताब अता किया और गिरां कदर वजीफा मुकरर किया आखिर दम तक इज्जत विकार की जिन्दगी बसर की कलाम के मजमुएं गुल्जार दाख, आफताब दाख, फर्याद दाख, महताब दाख और यादगार दाख शाय हो चुके हैं दाख को दहली की जबान और महावरे पर पुद्रत हासिल थी वो रोजमर्रा के इस्तेमाल का खास सलीका रखते थे उनका ख्याल था कि अर्दो जबान की बारीकियों को समझना आसान नहीं है दाख की जबान दानी का दबदबा इतना था कि उस जमाने के बहुत से शायरों ने उनसे इसलाह ली ऑ्लामा इखबाल ने भी अपना अप्तिदाई कलाम दाख को दिखाया था और दाख से इस तालुक पर फखर करते थे जबान के मज़े और बयान की शोखी के लिहास से दाख एक खास इम्तियाज रखते हैं सफा नौ गजल गोशायर नवाब मिर्जा खान दाख दहलवी की गजल अब पेश है नवाब मिर्जा खान दाख दहलवी की गजल खातिर से या लिहास से मैं मान तो गया जूटी कसम से आपका इमान तो गया जूटी कसम से आपका इमान तो गया डरता हूँ देखकर दिले बे आरजू को मैं सुनसान घर ये क्यों न हो महमान तो गया सुनसान घर ये क्यों न हो महमान तो गया देखा है बुद कदे में जो आई शेख कुछ न पूछ देखा है बुद कदे में जो आई शेख कुछ न पूछ इमान की तो ये है के इमान तो गया अफशाए राजे इशक में गो जिल्लते हुई लेकिन उसे जदा तो दिया जान तो गया लेकिन उसे जता तो दिया, जान तो गया गुनामा बर से खुश ना हुआ, पर हजार शुक्र मुझे को वो मेरे नाम से पहचान तो गया होशो हवासो ताबो तवाँ दाग जा चुके होशो हवासो ताबो तवाँ दाग जा चुके अब हम भी जाने वाले हैं, सामान तो गया अब हम भी जाने वाले हैं, सामान तो गया नवाब मिर्जा दाग दहलवी मश्क सवालों के जवाब लिखिए सवाल नमबर एक शाइड ने दिले बे आर्जू को सुनसान घर क्यों कहा है? सवाल नमबर दो तीसरे शेर में शायर शेख से मतालिख क्या बात कहना चाहता है? सवाल नमबर तीन दर्जे जील शेर का मफ़ूम वाज़ कीजिए अफशाए राजे इश्क में गो जिलते हुई लेकिन उसे जदा तो दिया, जान तो गया सवाल नमबर चार पांचवे शेर में शायर का महभूब नामा बर कियामत पर खुश नहीं फिर भी शायर हजार शुक्र क्यों अदा कर रहा है? इसी के साथ ये सबक खत्म हुआ पार्थ तीन यहां समाप्त हुआ इसके बाद पार्थ चार आता है प्रस्तुती, C-I-E-T, N-C-E-R-T प्रस्तुती, C-I-E-T